झट से बहुत कुछ सीखना है, TRS clips हिंदी को सब्सक्राइब कीजिए। कैंसर के बारे में थोड़ा सा बात करते फिर से। चार स्टेजेस होते हैं आई बिलीव।
हाँ हाँ हाँ,
ओके, चार स्टेजेस के बारे में भी बात करेंगे। आई फील कि हर भारतीय को ये जानना चाहिए, बहुत ज़रूरी है, एक कर्तव्य है आपका जानना, क्योंकि आपके बॉडी के साथ भी हो सकता है।
बराबर है, करेक्ट करेक्ट,
पर पहले मैं स्टेज जीरो के बारे में जानना चाहूँगा।
बराबर,
मतलब आई एम श्योर कि आपके पास जितने भी पेशेंट्स आए हैं अब तक, ठीक है, आ, उनमें कुछ तो कॉमनैलिटी होगी प्री कैंसर। जैसे कि आपने कहा कि मोस्टली जो स्मोक करते हैं, जिनकी लाइफस्टाइल अच्छी नहीं होती, they are more likely to get cancer.
Correct है,
मेरे काफ़ी सारे जो फ्रेंड्स हैं अभी, स्पेशली मीडिया इंडस्ट्री में, कुछ लोगों को जिन जिनको मैंने डेट किया, ठीक है, मीडिया इंडस्ट्री में बहुत ज़्यादा स्ट्रेस होता है क्योंकि इनसिक्योरिटी होती है, स्क्रूटनी होती है, एटसेट्रा। um, बहुत एंग्जाइटी है स्पेशली मेरे एज के लोगों में। अक्सर उनके एंग्जाइटी और नर्वसनेस लेवल्स को देखकर, और ये शायद मेरे में नहीं है एक्सरसाइज और योगा की वजह से, डेफिनेटली थी जब मैं यंगर था, डेफिनेटली मेरे में भी नर्वसनेस थी, मैं ज़्यादा स्ट्रेस होता, गुस्सा ज़्यादा था। पर आई फील कि कुछ प्री डिसाइडिंग फैक्टर्स भी होते होंगे। मतलब आपकी बॉडी ना कैंसर होने से पहले आपको बताती है कि भाई ये देख, ये मेरे साथ गलत हो रहा है।
बराबर है,
तो वो सिचुएशंस को थोड़ा ब्रेक डाउन कीजिए। बहुत रॉ एग्जाम्पल दे रहा हूँ कि कहा जाता है कि देखो अगर आपको कॉन्स्टेंटली पिंपल्स हो रहे हैं, जो बहुत कॉमन प्रॉब्लम है, मतलब कुछ तो आपके लाइफस्टाइल में गलत है, कुछ तो है, आपकी बॉडी आपको कुछ कहना चाहती है।
बराबर है,
पिंपल्स एक एग्जाम्पल है, कुछ कुछ लोगों का गला हमेशा खराब हो जाता है, पेट हमेशा खराब होता है, तो आपकी बॉडी आपको कुछ कहना चाहती है, कुछ कह रही है, आप सुन रहे नहीं हो।
एग्जैक्टली,
तो ये स्टेज जीरो के बारे में बताइए, स्पेशली जो लोग ट्वेंटीज में, बहुतों का स्टेज जीरो चल रहा है, उन्हें पता भी नहीं कि चल रहा है, शायद थर्टीज में फोर्टीज में कैंसर होगा।
बराबर।
तो ये स्टेज जीरो के साइंस के बारे में बताइए, फिर स्टेज वन और सब भी ब-
आपने बहुत सही कहा। हमारा सबको यही कहना रहता है इंग्लिश में कि नो योर बॉडी, और लड़की लोगों को कहना रहता है कि आपके स्तन के बारे में, ब्रेस्ट के बारे में जानकारी खुद की खुद रखो, डॉक्टर से भी ज़्यादा जानकारी आप खुद रख सकते हो। सो, इसको स्टेज जीरो जो आप बोल रहे हैं उसको हमारी भाषा में प्री कैंसरस कंडीशंस बोलते हैं। और ये प्री कैंसरस कंडीशंस जो हैं वो कभी आपके साइंस आपके सामने दिखते हैं। मुंह में छाले कंटिन्यूसली आने सही नहीं है, वाइट पैच आना सही नहीं है, एक मुंह के अंदर जबान पे आता है, गाल पे आता है, जो लोग खाते पीते हैं, जो सिगरेट या इसमें, या जो भी नहीं खाते उनको भी, या जिनका कंटिन्यूसली डायरिया होते रहता है, यानी उनके जो स्टूल्स पास करने के, किसी को एक दिन में हुआ, किसी को चार दिन में हुआ, और वो स्टूल्स पास करने का और परगेटिव लेना पड़ता है।
मुंह में आ ओके, जी जी
ये एक वार्निंग साइन है कि कुछ तो आपके बॉवेल में प्रॉब्लम है,
मतलब या तो रेगुलर डायरिया या रेगुलर कॉन्स्टिपेशन।
कॉन्स्टिपेशन या कुछ ना, meaning change in the bowel habits. Then आपको, आप खाना खा रहे हो आराम से, लेकिन आपका वजन वैसे भी घटते जा रहा है। क्यों घटते जा रहा है? बाकी कोई साइंस नहीं है, देखो कोई प्रॉब्लम है क्या, ये इंपॉर्टेंट है। या कहीं भी आपको गांठी आए, यानी ट्यूमर के जैसा आए जो नहीं है इतने सालों में, या आपके यहाँ पे एक का, काले रंग का मोल है, वो सडनली बढ़ना चालू किया, look at it, it is going to be a cancer.
एक तिल जो आपके मुंह,
तिल बोलता है वो अगर बढ़ना चालू किया तो उसको मेलानोमा होता है, तो वो आपको इंपॉर्टेंट चीज़ है। या आप सांस ले रहे हो और सडनली आपको लग रहा है कि नहीं, एक नाक से मैं सांस ही नहीं ले पा रहा हूँ, कितने दिन हुए, जाके देखो, क्योंकि अंदर उधर एक स्टेज जीरो जैसा पॉलिप, यानी जैसे अपने को ग्रेप रहता है, द्राक्ष, यानी उसका जैसे उसको उसको पॉलिप बोलते हैं, वो ऐसा अंदर पहले बढ़ता है और उसको अगर हम उसी टाइम में डायग्नोज करें तो उसका रूपांतर कैंसर में नहीं होता है। या सिंपल चीज चीज़ है लेडीज़ के लिए कि आज आपका महीना 28 दिन के बाद आने वाला है, 30 दिन के बाद आने वाला है, लेकिन आपको ब्लीडिंग हो रहा है बीच में ही और ये लगातार हो रहा है, या सेक्सुअल इंटरकोर्स यानी संबंध रखने के बाद ब्लीडिंग हो रहा है, होना नहीं चाहिए, नॉर्मल तो होता नहीं है किसी को। संबंध रखने के बाद अगर सेक्सुअल इंटरकोर्स के ब्लीडिंग हो रहा है तो कहीं तो रॉन्ग है, साइन है। लोग बोलते हैं नहीं होते रहता है, होएगा। या अपने पेनिस के ऊपर मेल्स में वहां पे भी छाले आते हैं, और ये छाले बहुत लोगों में आते हैं जिनके अलग-अलग सेक्सुअल पार्टनर्स होते हैं या वो पार्ट क्लीन नहीं रखते, तो इस एरिया में ये आपको अल्सर आ रहे हैं, वहां अल्सर आने नहीं चाहिए। अरे बॉडी दिखा रही है तुमको क्या हो रहा है, लेकिन आप देखना नहीं चाहते। ब्रेस्ट का एग्जामिनेशन पंद्रह दिन में एक बार नहाने के टाइम में हाथ को साबुन लगाओ, देखो दोनों तरफ में कई गांठियां लगती है कि नहीं लगती है, नहीं लग रही, ये भी जीरो स्टेज है, तो इमीडिएटली डॉक्टर के पास आओ। तो वार्निंग तो होते ही रहती है, और ये वार्निंग इसलिए आपकी खुद का शरीर के बारे में खुद को जानना है। आपको रोज का भूख बराबर लगना चाहिए, जो भी आपका रूटीन है उस रूटीन से पंद्रह बीस दिन ये रूटीन नहीं चल रहा है तो कुछ तो रॉन्ग है, कोई तो डायग्नोसिस रॉन्ग है, जाके टेस्ट कराओ। लेकिन क्या है ना, मन में हर टाइम एक डर रहता है। अगर मैं Cancer Surgeon हूँ तो वो भी मेरे डर में, मेरे में अगर कुछ हो गया तो मेरे को लगता है जाके जांच करेंगे, लेकिन कैंसर निकला तो, तो ये जो डर है ना, एक टाइम में वो डर आता है, लेकिन इमीडिएटली मन में आता है अरे मेरे को क्यों होगा, मैंने किसी का बुरा किया है, अरे बुरा करने से कैंसर होएगा तो सब गुंडों को होना चाहिए यार, तो नहीं होता है ना।
हम्म।
बट <laughs>
सर बहुत सारे लोग ना महंगाई से डरते हैं कि यार टेस्ट महंगे होंगे, हॉस्पिटल में खर्चा होगा।
हम्म। नहीं, वो तो
आई थिंक वो डर होता है, पर जो सर्जरी में आपका खर्चा होगा, जो कीमोथेरेपी में आपका खर्चा होगा, वो लाखों गुना ज़्यादा होगा।
हाँ बराबर है,
इसलिए आपको अब आपके प्रेजेंट पर फोकस करना चाहिए, ये मैं मानता हूँ।
बराबर है। आज आपने आपका सबका अपना इंडिया वालों का सबसे ज़्यादा रिस्पॉन्स यही है, we are like fire fighters. हम लोग जो कर रहे हैं ना सर्जरी, हम फायर फाइटिंग कर रहे हैं। आग लगने के बाद हम बुझा रहे हैं, बट आग लगने पहले ही इधर प्रिकॉशन लेते तो आग लगेगी ही नहीं। आग लगना ही नहीं चाहिए। थोड़ी सी आपकी बॉडी के बारे में बातें समझ लो, आग लगेगी ही नहीं। ये इंपॉर्टेंट चीज़ है।
ओके।
सो, इसलिए स्टेज जीरो इंपॉर्टेंट है। What you mention is correct. And ये प्रीचिंग करने का काम एक्चुअली हमारा नहीं है, ये प्रीचिंग करने का काम काफ़ी काउंसलर्स का है, क्योंकि हमारा हमारे जो पिरामिड के जैसे है, हाँ, we are at the top of the pyramid trying to be कि फायर के एक्सटिंग्विशर, कि आग लगी तो बुझाने वाले हम हैं, लेकिन आग लगना नहीं चाहिए, इसलिए काफ़ी हेल्थ केयर वर्कर्स हैं, वो जितना प्रोपोगेट करोगे कि सिगरेट मत पियो या ऐसे साइंस देखो तो करो, लेकिन यही प्रोपोगेट नहीं होता ना।
दोस्तों ऐसे ही बहुत सारे वीडियोस आपको मिलेंगे ये वाली प्लेलिस्ट में। सब्सक्राइब कीजिए और प्लेलिस्ट देखिए, सीखते रहिए, ग्रो करते रहिए। Happiness through curiosity on the Ranveer show.